वंदे मातरम स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं चैप्टर वन, प्यारा भारत वर्ष हमारा, यानी अवर डियरेस्ट इंडिया। सबसे पहले दिया गया है कविता का परिचय कि ये कविता किसके बारे में है। प्रस्तुत कविता भारत के प्राकृतिक सौंदर्य तथा देश की महिमा का वर्णन करते हुए देश प्रेम का भाव जागृत किया गया है। यानी इस कविता के अंदर प्राकृतिक सौंदर्य के बारे में बात की गई है, देश की महिमा का वर्णन करते हुए देश प्रेम की भावना जागृत करने की बात की गई है। ये हुआ कविता का परिचय। अब देखेंगे कविता का उद्देश्य कि ये कविता किस उद्देश्य से बनाई गई है। तो सबसे पहले है कविता का भावबोध करवाना और प्रकृति प्रेम तथा देश प्रेम का भाव जागृत करना। ओके, यानी ये कविता तीन उद्देश्य से बनाई गई है। एक तो कविता का भावबोध करे, उसकी भावना जो इसके पीछे जो भाव है उसको हम समझे, और दूसरा है प्रकृति प्रेम तथा देश प्रेम का भाव हमारे मन के अंदर जागृत हो। ये तीन उद्देश्य से ये कविता बनाई गई है। सबसे पहले मैं ये कविता का सस्वर पठन करूंगी और उसके बाद आपको उसका भावार्थ समझाऊंगी। प्यारा भारतवर्ष हमारा, हमको है प्राणों से प्यारा। यहाँ हिमालय खड़ा हुआ है, रक्षक बनकर हम सबका। बहती है जिसकी चोटी से गंगा माँ की निर्मल धारा। हिमगिरी के शिखरों से बहते कलकल करते सुंदर झरने। झरनों की मीठी बोली सा लगता सबके मन को प्यारा। मीठी ठंडी मीठी हवा जो डोले, वन में काली कोयल बोले। पुष्पगंध से हवा भी महके, बहती मीठी सुगंध धारा। यही हुए थे राघव सीता, गूंजी यहीं पे पावन गीता। मुरलीधर से धन्य हुआ यहाँ, यमुना जल और श्याम किनारा। तन मन धन से भी प्रिय लगता, हमको अपना देश यह न्यारा। मान बढ़ाए हम सब इसका, चमके इसका भाग्य सितारा। ओके, यहाँ ये कविता समाप्त होती है और ये कविता के रचयिता है चंद्रकला शास्त्री, जिन्होंने अपना उपनाम रखा है चंद्र। ओके, अब हम उसका भावार्थ देखेंगे। प्रथम दो पंक्तियां देखेंगे। प्यारा भारतवर्ष हमारा, हमको है प्राणों से प्यारा। यानी ये जो भारतवर्ष जो हमें बहुत प्यारा है वो हमें अपने प्राणों से भी प्यारा है। यानी इसके लिए हमें अपने प्राण देने पड़े तो भी हमें कोई दिक्कत होगी नहीं। यहाँ हिमालय खड़ा हुआ है रक्षक बनकर हम सबका। यानी भारत देश के अंदर हिमालय पर्वत है जो हमारी रक्षा करते हुए खड़ा है। बहती है जिसकी चोटी से गंगा माँ की निर्मल धारा। बहती है जिसकी चोटी से, चोटी का मतलब होता है पहाड़ का ऊपरी ऊपरी भाग, ओके, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पिक, के वहाँ पहाड़ का जो ऊपरी हिस्सा है वहाँ से गंगा माँ की निर्मल धारा बह रही है। गंगा माँ यानी गंगा नदी, उसकी निर्मल यानी स्वच्छ साफ धारा वहाँ से हिमालय पर्वत के ऊपर से बह रही है। हिमगिरी के शिखरों से बहते कलकल करते हुए सुंदर झरने। हिमगिरी का मतलब है हिमालय पर्वत, यानी हिमालय पर्वत के ऊपर से, उसके शिखर के ऊपर से कलकल करते हुए सुंदर झरने बह रहे हैं। झरनों की मीठी बोली सा लगता सबके मन, लगता सबके मन को प्यारा, यानी झरनों की बोली इतनी मीठी है कि वो सबके मन को बहुत प्यारी लगती है। अब आगे देखेंगे। ठंडी मीठी हवा जो डोले, वन में काली कोयल बोले, यानी वन के अंदर काली कोयल बोल रही है। कोयल का रंग काला होता है ना, तो ऐसी काली कोयल वन में बोल रही है। और वन के अंदर, वन का मतलब होता है जंगल, फॉरेस्ट, वन के अंदर मीठी मीठी ठंडी हवा बह रही है। ओके, यानी कोयल की आवाज़ की वजह से वो हवा कैसी हो गई है, ठंडी और मीठी हो गई है। पुष्पगंध से हवा भी महके, बहती मीठी सुगंध धारा, यानी पुष्पगंध यानी फूलों की गंध, फूल, फूलों की सुगंध महक रही है, यानी खुशबू दे रही है, स्प्रेड हो रही है। वो पुष्पों की गंध है, पुष्पों की जो सुगंध है वो हवा के अंदर महक रही है। महक का मतलब होना है स्प्रेड होना, ओके, वो हवा के अंदर स्प्रेड हो रही है फूलों की खुशबू। बहती मीठी सुगंध धारा, यानी उसकी वजह से उसकी जो खुशबू स्प्रेड हो रही है वो पूरे जंगल के अंदर बह रही है। सुगंध की धारा के रूप में पूरे जंगल के अंदर वो हवा ठंडी ठंडी नहीं, खुशबूदार हवा बह रही है। ओके, यही हुए थे राघव सीता, गूंजी यहीं पे पावन गीता, यानी ये भारत की धरती वही धरती है जहाँ पे राघव सीता जन्म लिए थे। राघव सीता का मतलब है, राघव का मतलब है Shri Ram, okay okay Lord Rama. Ram Sita ने जो यहाँ जन्म लिया था, ये ऐसी पावन धरती है। और गूंजी यहाँ पे पावन गीता, पावन गीता का मतलब होता है, पावन का मतलब होता है पवित्र, और गीता हमारा धर्म ग्रंथ है जो कृष्ण भगवान द्वारा अर्जुन को सुनाई गई थी। तो ऐसी पावन गीता भी भारतवर्ष के अंदर ही, भारत देश के अंदर ही गूंजी थी। मुरलीधर से धन्य हुआ यहाँ यमुना जल और श्याम किनारा। मुरलीधर का मतलब होता है श्री कृष्णा, लॉर्ड कृष्णा, ओके। उन, उनका भी जन्म यही भारत भूमि पे हुआ था और उनकी वजह से धन्य हुआ क्या हुआ? यमुना जल, यानी यमुना नाम की नदी है उसका पानी, जल का मतलब होता है पानी, कि उनकी वजह से यमुना नदी का पानी पवित्र हो गया है, धन्य हो गया है। और श्याम किनारा, यानी जहाँ कृष्ण भगवान गायों को चराया करते थे वो किनारा क्या हो गया है? धन्य हो गया है। यहाँ का पानी और यहाँ का किनारा वहाँ से धन्य हो गया है कृष्ण भगवान से। फिर आगे देखेंगे, तन मन धन से भी प्रिय लगता हमको अपना देश यह नारा न्यारा, यानी ये देश हमें अपने तन से, अपने मन से और अपने धन से भी ज़्यादा प्रिय लगता है। तन यानी शरीर, मन यानी हमारा मन, हार्ट हृदय, और धन यानी हमारा पैसा, हमारा जो भी धन दौलत है हमारी, वो वो सबसे भी प्यारा हमें क्या लगता है? हमें अपना यह देश सबसे प्यारा लगता है। मान बढ़ाए हम सब इसका, चमके इसका भाग्य सितारा, यानी चलो सब मिलके उसका मान बढ़ाते हैं, यानी ऐसा काम करते हैं जिसकी वजह से भारत देश का नाम पूरी दुनिया के अंदर ज़्यादा रिस्पेक्टेड हो जाए, सब उसका आदर से नाम ले, ऐसा हम कुछ ऐसा काम कराए करें और इसका भाग्य सितारा यानी उसकी किस्मत का सितारा सदियों तक चमकता रहे, ऐसे काम हम लोग करें। ओके, यहाँ पे ये कविता ख़त्म होती है।